Also turn on the bell notifications to receive the updates directly in your device. For more videos, press the subscribe button and also turn on the bell notifications to receive the updates directly in your device. तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं Vikas Nehra फिर से एक बार हाजिर हूं लाइव आप सभी लोगों के साथ हमारी Live Linux Training का <clears throat> हमारी Live Linux Training का सेशन नंबर 95 लेकर। और आज से हम RHEL 8 के जो नए फीचर्स हैं उन सारे फीचर्स को हर एक सेशन में कवर करने वाले हैं। और आज के सेशन में हम सबसे पहले बात करेंगे cockpit web based server management tool के बारे में। तो आज के सेशन में हम जानेंगे कि Cockpit क्या है, और क्योंकि एक नया फीचर है जो कि RHEL 8 में इंट्रोड्यूस किया गया था, तो इसको हम क्यों यूज़ करते हैं और इसकी हेल्प से हम क्या क्या अपनी मशीन में कर सकते हैं। आज का सेशन काफ़ी एंटरटेनिंग, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है और मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी आप सेशन को पूरा देखिएगा शुरू से लेकर आखिर तक, और अगर कहीं आपको कोई डाउट्स हैं तो आप यहाँ लाइव चैट के माध्यम से कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। आज का जो सेशन है ये मेंबर्स ओनली सेशन है, क्योंकि पिछले चार से पाँच सेशंस में ऐसा हो रहा था कि दस से बारह लोग ही हमें ज्वाइन कर रहे थे, हार्डली ट्वेंटी तक ये जो स्ट्रेंथ थी ये जारी थी। तो हमने जानबूझ के ये सेशन मेंबर्स ओनली करके डिलीवर किया। आज का सेशन डिले करने का मेरा इरादा नहीं था, लेकिन क्योंकि यहाँ मौसम ख़राब था और लगातार आंधी तूफान चल रहा था, इसलिए मुझे सेशन डिले करना पड़ा। तो सेशन को डेढ़ घंटा डिले करने के लिए आपसे माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मेरा मोटिव ये है कि मैं जब सेशन डिलीवर करूँ तो उसको इफेक्टिवली पूरे अच्छे तरीके से पूरे मन से करूँ, तो इसीलिए सेशन आज हम साढ़े दस बजे कर रहे हैं। मैं देख पा रहा हूँ कि तीन ही लोग हैं लाइव फीड पर और सारे मेंबर्स ही इस लाइव फीड पर रहेंगे, मेंबर्स ही इस सेशन को देख पाएंगे, ज्वाइन कर पाएंगे, अपने कमेंट्स कर पाएंगे, क्योंकि एक तो लगातार यूट्यूब हमें इस चीज़ के लिए रेकमेंड करता रहता है और दूसरा रीज़न ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हमारी लाइव स्ट्रीम को ज्वाइन नहीं कर रहे थे, तो जानबूझकर ये सेशन मैंने मेंबर्स ओनली करके डिलीवर किया है। अगर अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो हम इसको मेंबर्स ओनली करके ही आने वाले सारे सेशंस को डिलीवर करने वाले हैं। <clears throat> Akhilesh Mathur ji good evening. Abhijeet Joshi ji कह रहे हैं साढ़े दस बजे है आज सेशन। देवेंद्र कुमार जी सेशन शुरू हो चुका है, आपका इंतज़ार ख़त्म हुआ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में जैसा कि मैंने आपको बताया हम बात करेंगे Cockpit के बारे में। तो पहले आइए ये जानते हैं कि Cockpit होता क्या है। तो अगर हम एरोप्लेन की बात करें तो Cockpit वो जगह होती है जहां पायलट या को पायलट बैठते हैं और वो सारे जितने भी सेंसर्स हैं उनके थ्रू सारी फ़्लाइट की डिटेल्स को, सारे डेटा को मॉनिटर करते हैं, फ़्लाइट को मॉनिटर करते हैं और ना केवल मॉनिटर करते हैं बल्कि पूरे प्लेन को मैनेज भी करते हैं। तो Cockpit वो जगह है जहां से आपकी पूरी यात्रा के दौरान जो पायलट है वो प्लेन को और सारी पैरामीटर्स को मॉनिटर और मैनेज करने का काम करता है। इसी तरीके से जानबूझकर Linux में भी ये नाम यूज़ किया गया स्पेशली RHEL 8 में। RHEL 8 cloud ready operating system है। यहाँ आपको वो सारे फीचर्स मिलते हैं जो <clears throat> इसको क्लाउड रेडी बनाने का काम करते हैं। जैसे कि आपको एक ऐसी जगह, एक ऐसा टूल चाहिए जहाँ से कि आप किसी भी पर्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम पर उस मशीन को मैनेज मैनेज या मॉनिटर कर पाएँ। उसके लिए आपको कोई रिमोट लॉगिन टूल की ज़रूरत ना हो, उस पर कोई आपको अलग से कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल ना करनी पड़े। तो ये एक web browser based system management या सर्वर मैनेजमेंट टूल है, जिसमें कि आप एक वेब ब्राउज़र के थ्रू किसी भी डिवाइस से अपनी मशीन को मैनेज या मॉनिटर कर सकते हैं। चाहे वो आपका एंड्रॉयड फ़ोन हो सकता है, टैबलेट हो सकता है, कोई पीसी हो सकता है, कहीं से भी आप अपनी मशीन को एक वेब ब्राउज़र के थ्रू ईजिली मैनेज और मॉनिटर कर पाएंगे। और ना केवल मैनेज और मॉनिटर कर पाएंगे बल्कि आप वहाँ कमांड्स भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया RHEL 8 cloud ready है। यहाँ आपको और भी बहुत सारी फीचर्स मिलती हैं, जैसे कि यहाँ लोरेक्स कंपोजर नाम की एक फैसिलिटी आपको मिलती है, एक टूल मिलता है जिससे कि आप पैकेजेस की हेल्प से ready to deploy images create कर सकते हैं। आप यहाँ से कर्नल बेस्ड वर्चुअल मशीन्स यानी कि KVM डिप्लॉय कर सकते हैं, फर्दर वर्चुअलाइजेशन कर सकते हैं। यहाँ से आप सारी सर्विसेज को, लॉग्स को मैनेज कर सकते हैं, नेटवर्किंग को मैनेज कर सकते हैं, और यहाँ आप और भी बहुत सारे दूसरे काम कर सकते हैं। आप कंटेनर्स को मैनेज कर सकते हैं, इमेजेस को पुल कर सकते हैं, उनको रन कर सकते हैं, प्रोसेसेस को मैनेज कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही पावरफुल टूल है जो कि हम RHEL 8 में यूज़ करते हैं। आज के सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको अपनी मशीन में इनेबल कर सकते हैं और उसके बाद आप कैसे इसको अलग-अलग चीज़ों को मैनेज या मॉनिटर करने के लिए यूज़ कर पाएंगे। तो आइए मैं सीधे यहाँ से आपको लेकर चलता हूँ अपनी मशीन पर और वहाँ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम Cockpit नाम के फीचर को अपनी मशीन में इनेबल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके पैकेज को इंस्टॉल करना होगा, लेकिन अगर आपने इंस्टॉलेशन जो है अपनी मशीन का server with G server with G U I mode में किया हुआ है तो ऑटोमेटिकली इसका पैकेज आपको अपनी मशीन में इंस्टॉल्ड देखने को मिलेगा। तो आपकी अगर रेपोजिटरीज कॉन्फ़िगर्ड हैं या फिर आपके पास अगर सब्सक्रिप्शन है तो आप यहाँ Cockpit नाम के पैकेज को इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आप D N F install hyphen Y cockpit नाम की कमांड जो है ये चला सकते हैं। इससे क्या होगा कि अगर आपकी रेपोजिटरीज कॉन्फ़िगर्ड हैं और ये पैकेज अगर पहले से इंस्टॉल नहीं है तो इस कमांड के थ्रू आप इस पैकेज को अपनी मशीन में इंस्टॉल कर पाएंगे। और Cockpit जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त टूल है क्योंकि यहाँ दूसरे बहुत सारे टूल्स इसमें इंटीग्रेटेड रहते हैं और इसकी जो सर्विस है उसको हम Cockpit डॉट सॉकेट बोलते हैं क्योंकि ये सॉकेट है, सर्विस नहीं है। तो वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। तो सर्विस अब हमें स्टार्ट करनी होगी। पैकेज हम ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हैं, Cockpit नाम का पैकेज पहले से था, कुछ एडिशनल पैकेजेस जो इसको रिक्वायर्ड थे वो इसने अब इंस्टॉल कर लिए। अब हम यहाँ से कमांड चला सकते हैं system C T L start cockpit dot socket.
आप ये कमांड चला सकते हैं, इससे Cockpit की सर्विस स्टार्ट हो जाएगी। और आप चाहें तो इस सर्विस को इनेबल भी कर सकते हैं, तो आप यहाँ कमांड चला सकते हैं system C T L enable cockpit dot socket. हालांकि आप अगर दोनों काम एक ही बारी में करना चाहते हो तो आप यहाँ system C T L enable hyphen hyphen now और फिर लिख सकते हैं Cockpit डॉट सॉकेट। तो इससे क्या होगा कि ये सर्विस स्टार्ट भी हो जाएगी और इनेबल भी हो जाएगी। मतलब अगर अब आपकी मशीन रिबूट होती है तो ये सर्विस ऑटोमेटिकली आपकी मशीन में स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी। अब इसके बाद आप एक बार इसका स्टेटस चेक कर लें, system C T L status cockpit dot socket. तो देखिए सर्विस जो है रनिंग कंडीशन में है, एक्टिव है, इनेबल्ड है, तो सब कुछ ठीक ठाक है। अब आपको ये चेक करना है कि क्या आपके फायरवॉल रूल्स के अंदर Cockpit ऑलरेडी वहाँ डिफाइंड है या नहीं। तो आप यहाँ firewall hyphen C M D hyphen hyphen list hyphen all command चलाकर ये देख सकते हैं कि जो आपका करंट जोन है उसमें Cockpit की सर्विस डिफाइंड है या फिर नहीं। तो Cockpit यहाँ ऑलरेडी डिफाइंड है, पहले से डिफाइंड होता है। अगर नहीं है तो आप इसको किसी भी जोन में, जो भी आपका एक्टिव जोन है उसमें डिफाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप यहाँ कमांड चला सकते हैं firewall hyphen C M D hyphen hyphen permanent hyphen hyphen add hyphen service is equal to cockpit. जैसे आप ये कमांड चलाएंगे तो इससे Cockpit की सर्विस आपकी मशीन में ऐड हो जाएगी। मैं दोबारा चला के दिखा देता हूँ। एक्चुअली हाइफन दो बार है ऐड कमांड से पहले। तो firewall hyphen C M D hyphen hyphen permanent hyphen hyphen add hyphen service is equal to cockpit. तो देखिए आप यहाँ देखेंगे कि ये इट इज़ ऑलरेडी इनेबल्ड, इसलिए ये पहले से ही इनेबल्ड था, इसलिए हमें वार्निंग मैसेज दे रहा है कि this service is already enabled. अगर पहले से नहीं होता तो ये यहाँ इनेबल हो जाता। उसके बाद आप फायरवॉल को रिलोड कर दें और जो Cockpit की सर्विस है उसको रीस्टार्ट कर दें, तो Cockpit अब आपका काम करना शुरू कर देगा। तो मैं आपको बता रहा था जो Cockpit की ये सर्विस है ये सॉकेट के नाम से होती है, तो ये नॉर्मल सर्विस नहीं है। तो ये जो सर्विस है इसको हम Cockpit डॉट सॉकेट बोल रहे हैं क्योंकि ये एक टू वे कम्युनिकेशन के लिए हम यूज़ करते हैं। इससे हम मॉनिटरिंग भी करते हैं, इससे हम मशीन को मैनेज भी करते हैं। तो यहाँ ट्रैफिक दोनों डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है और इसके थ्रू हम दूसरे काम भी करते हैं। तो इसीलिए ये सर्विस जो है सिर्फ सर्विस नहीं है, ये एक सॉकेट सर्विस है। तो ये यहाँ टू वे कम्युनिकेशन का काम करेगी हमारे लिए। तो अब हम अपनी मशीन का आईपी एड्रेस चेक करेंगे। तो हमारी मशीन का जो आईपी एड्रेस है वो है one ninety two dot one sixty eight dot zero dot one forty three. इस आईपी एड्रेस के थ्रू किसी भी लोकल एरिया नेटवर्क से हम अपनी मशीन को वेब ब्राउज़र से एक्सेस कर पाएंगे। अगर आपको अपनी मशीन को बाहर किसी नेटवर्क से एक्सेस करना है तो उसके लिए फिर आपको पब्लिक आईपी एड्रेस की ज़रूरत पड़ेगी, वो भी मैं अभी आपको थोड़ी देर के बाद बता दूंगा। तो चलिए यहाँ से अब हम जाएंगे वेब ब्राउज़र में। तो मैं यहाँ से सीधे आपको लेकर चलता हूँ वेब ब्राउज़र के अंदर, और यहाँ हम अपनी मशीन का आईपी एड्रेस मेंशन करेंगे, फिर हम यहाँ कॉलन लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे पोर्ट नंबर 9090। तो 9090 जो है वो Cockpit का पोर्ट है, और ये हमें पता कैसे चलेगा, ये हमें पहले से मालूम होता है, डिफ़ॉल्ट पोर्ट है। आप चाहें तो फायरवॉल के रूल्स की फाइल्स के अंदर जाकर इसको देख सकते हैं। अब आप उसके बाद यहाँ प्रोसीड टू नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ से मैं जूम जो है इसका फिक्स कर देता हूँ। अब आप यहाँ किसी भी लोकल यूज़र अकाउंट से अपनी मशीन में लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप मशीन को मैनेज या मॉनिटर करना चाह रहे हैं रूट अकाउंट से, तो आप यहाँ रूट अकाउंट का यूज़ करके अपनी मशीन में लॉगिन कर पाएंगे। तो आप यहाँ देख पाएंगे कि ये जो वेब ब्राउज़र है इसमें अब हमें Cockpit के थ्रू अपनी मशीन को मैनेज करने के लिए और मॉनिटर करने के लिए बहुत सारे यहाँ आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ सिस्टम के अंदर देख सकते हैं कि ओवरव्यू नाम का टैब है, इसमें आपको अपनी मशीन का पूरा ओवरव्यू देखने को मिल रहा है, जैसे कि उसकी हेल्थ क्या है, उसमें रिसोर्स यूटिलाइजेशन कितना है, सीपीयू कितना यूज़ हो रहा है, मेमोरी कितनी यूज़ हो रही है, सिस्टम की इन्फॉर्मेशन क्या है, लाइक मॉडल नंबर क्या है, टैग क्या है, मशीन आईडी क्या है, कितनी देर से आपकी मशीन रन हो रही है, हार्डवेयर डिटेल्स भी आप यहाँ से देख सकते हैं क्लिक करके हार्डवेयर वाले बटन पर। आप यहाँ से कॉन्फ़िगरेशन इन्फॉर्मेशन भी देख सकते हैं, उसको एडिट भी कर सकते हैं, जैसे कि जैसे कि होस्ट नेम है, अप टाइम है, डोमेन से ज्वाइन करना है, अगर सिक्योर सेल कीज़ वगैरह को आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। आप यहाँ से जो रिसोर्स यूटिलाइजेशन है उसकी हिस्ट्री भी देख सकते हैं। तो बहुत कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं ओवरव्यू टैब में। लॉग्स को आप यहाँ से अगर मैनेज करना चाहते हैं, मॉनिटर करना चाहते हैं, तो आप यहाँ लॉग्स वाले टैब पर क्लिक करेंगे, यहाँ आपको सारे लॉग्स दिख जाएंगे और आप यहाँ से उनको ईजिली मैनेज या मॉनिटर कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप स्टोरेज को मैनेज या मॉनिटर करना चाहते हैं तो स्टोरेज वाले टैब पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको सारी की सारी डिस्क और उनके पार्टीशंस की इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी, उनका टाइप, उनकी क्या क्लास है, किस तरह की डिस्क है, अगर हम N F S mount points use कर रहे हैं या नहीं, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन इंक्लूडिंग स्टोरेज लॉग्स सब कुछ हम यहाँ से देख पाएंगे और मैनेज कर पाएंगे। इसी तरीके से अगर आपको नेटवर्किंग को मैनेज करना है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। आप यहाँ से कोई भी अडेप्टर ऐड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, उसका टाइप चेंज कर सकते हैं, वीलैन क्रिएट कर सकते हैं, बहुत कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। फायरवॉल वगैरह भी आप यहाँ से मैनेज या मॉनिटर कर सकते हैं, फायरवॉल रूल्स में चेंजेस कर सकते हैं। अगर आप कंटेनर्स को रन कर रहे हैं तो आप कंटेनर्स के लिए पॉडमैन कंटेनर वाले इस टैब पर क्लिक करके यहाँ से स्टार्ट पॉडमैन कर सकते हैं और वहाँ से फिर आप कंटेनर्स को मैनेज कर सकते हैं। आने वाले टाइम में मैं आपको कंटेनर्स के बारे में डिटेल में एक पर्टिकुलर सेशन रखकर सारी की सारी चीज़ें सिखाऊंगा कि Cockpit के थ्रू भी और कमांड लाइन के थ्रू भी हम कैसे कंटेनर्स को मैनेज करते हैं RHEL 8 के अंदर। तो इसको अभी हम कवर नहीं कर रहे हैं।
लोकल अकाउंट्स को आप मैनेज अगर करना चाहते हैं तो अकाउंट्स वाले टैब पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से आप रूट यूज़र की भी डिटेल देख सकते हैं और बाकी सारी जो लोकल यूज़र अकाउंट्स हैं उनकी डिटेल भी आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर आप कमांड लाइन इंटरफेस से बहुत ज़्यादा फैमिलियर नहीं है तो आप यहाँ इसके थ्रू नए अकाउंट्स भी ऐड कर सकते हैं, उनमें चेंजेस भी कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा टूल है स्पेशली उन लोगों के लिए जो कमांड लाइन को ज़्यादा प्रीफर नहीं करते हैं, जो विंडोज़ से आए हैं, तो उनको यहाँ इसके थ्रू मशीन को मैनेज करने में काफ़ी सहूलियत रहती है। इसलिए Cockpit एक बहुत ही रिस्पॉन्सिव, बहुत ही यूज़फुल टूल का काम करता है, स्पेशली Linux एडमिन्स के लिए। सर्विसेज को आप यहाँ से मैनेज मॉनिटर कर सकते हैं सर्विसेज वाले टैब पर क्लिक करके। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे सारी सर्विसेज की डिटेल्स हमें यहाँ देखने को मिल रही हैं, टारगेट्स भी देखने को मिल रहे हैं, सॉकेट सर्विसेज की डिटेल भी हमें देखने को मिल रही है, टाइमर्स भी, पाथ्स भी, तो सब कुछ हम यहाँ से देख सकते हैं। अगर आप फर्दर कुछ टूल्स को डिप्लॉय करना चाहते हैं, जैसे कि अगर आप कोई एप्लीकेशंस वगैरह इंस्टॉल करना चाहते हैं, जैसे कि अगर आपको कंपोजर का यूज़ करना है इमेजेस को क्रिएट करने के लिए, तो इमेज बिल्डर का टूल आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। हालांकि इस पर भी मैं एक अलग से सेशन रखूँगा और मैं दोनों तरीके से इसका यूज़ आपको करके दिखाऊंगा, Cockpit के थ्रू भी और कमांड लाइन के थ्रू भी। वर्चुअल मशीन्स आप अपनी मशीन में यहाँ से डिप्लॉय कर सकते हैं इस मशीन्स वाले टूल को इंस्टॉल करके। इससे आप लिबविर्ट के पैकेजेस अपनी मशीन में इंस्टॉल कर पाएंगे और उसके थ्रू फिर फर्दर KVM का यूज़ करके वर्चुअल मशीन्स को मैनेज और मॉनिटर कर पाएंगे। <clears throat> सेशन रिकॉर्डिंग्स आप यहाँ से कर सकते हैं, स्टोरेज को मैनेज कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन भी आप यहाँ से अटैच या रिमूव कर सकते हैं। तो ये बहुत ही हैंडी टूल है जिसके थ्रू आप बहुत सारे दूसरे काम भी कर सकते हैं। आप अपनी मशीन की डायग्नोस्टिक रिपोर्ट यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, कर्नल डंप मैसेजेस को यहाँ से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। ऐसी Linux की डिटेल्स और उनमें चेंजेस भी आप यहाँ से कर पाएंगे। अपनी मशीन को अगर आपको पैच करना है तो आप सॉफ्टवेयर अपडेट्स वाले टैब पर क्लिक करके यहाँ से आप अपनी मशीन में अपडेट्स भी इंस्टॉल कर सकते हैं, अपनी मशीन को पैच भी कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि अभी यहाँ पे हमने अपडेट्स को इंस्टॉल करना शुरू कर दिया है और यहाँ से आप उसके लॉग को भी देख सकते हैं। तो यहाँ से आप अपनी मशीन को ईजिली पैच भी कर सकते हैं। और अगर आपको कोई ऐसा काम करना है जिसका सीधा सीधा यहाँ आपको टैब देखने को नहीं मिल रहा है, तो वो काम अगर आप कमांड लाइन से करना चाहते हैं तो आप यहाँ से टर्मिनल भी ओपन कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि ये टर्मिनल यहाँ से ओपन हो चुका है और अब हम यहाँ कोई भी कमांड चला सकते हैं। जैसे कि मैं आपको अगर cat E T C Red Hat release command यहाँ चला कर दिखाऊंगा तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा कि ये जो मशीन है सेंटोएस स्ट्रीम 8 पर रन कर रही है। इसी तरीके से आप अप टाइम या कोई दूसरी कमांड चला सकते हैं। तो कोई भी वो काम आप यहाँ से कर पाएंगे जो आप कमांड लाइन से करना चाहते हैं। इसके लिए आपको कोई अलग से पुट्टी या कोई मोबा एक्सटर्म या तीसरे एस एस एच टूल की ज़रूरत नहीं है। तो एक ऐसा पावरफुल टूल है Cockpit जिसके थ्रू आप अपनी मशीन को मोबाइल फ़ोन से भी मैनेज कर सकते हैं, टैबलेट से भी कर सकते हैं, किसी दूसरी डिवाइस से भी कर सकते हैं, क्योंकि वेब ब्राउज़र आपको हर जगह देखने को मिलता है। और क्योंकि क्लाउड्स में जब हम अपनी मशीन्स को डिप्लॉय करते हैं तो वहाँ जनरली हम जी यू आई का यूज़ नहीं करते हैं। मिनिमम जो मोड है या मिनिमल मोड में हमें अपनी मशीन का इंस्टॉलेशन करना होता है, तो वहाँ अगर हमें इनकेस जी यू आई की ज़रूरत पड़ती है या कुछ ऐसा काम करना है जहाँ हमें उसको मैनेज करना है, मॉनिटर करना है, तो उसके लिए फिर हम जो है अलग से कोई पैकेज इंस्टॉल नहीं करते हैं वीएनसी वगैरह, हम Cockpit के थ्रू वो काम बड़ी आसानी से कर जाते हैं, तो अलग से हमें करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं होती। अगर आपको यहाँ दूसरी मशीन्स को भी मॉनिटर करना है सेम Cockpit कंसोल का यूज़ करते हुए, तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ इस डाउन एरो पर क्लिक करना है और यहाँ से आप ऐड न्यू होस्ट पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद आप यहाँ उसका नाम वगैरह मेंशन कर देंगे, तो ये उसकी कीज़ के थ्रू, एस एस एच कीज़ के थ्रू उसकी एंट्री भी यहाँ करा देगा और आप एक ही कंसोल से मल्टीपल मशीन्स को मैनेज और मॉनिटर कर पाएंगे। उसके लिए आपको अलग से उसके आईपी एड्रेस डाल के ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ आप एक ही ब्राउज़र में, एक ही टूल में मल्टीपल मशीन्स को मैनेज करने का काम भी कर सकते हैं अगर आपको उसकी ज़रूरत पड़ती है तो। तो देखिए कितना पावरफुल टूल है, कितना ज़बरदस्त टूल है और ये RHEL 8 का एक्सक्लूसिव फीचर है। हालांकि अगर आप चाहें तो इसको RHEL 7.7 के बाद वाले वर्जन्स में मैनुअली भी इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा था कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम इसको अपने लोकल एरिया नेटवर्क में किसी भी मशीन से ओपन कर सकते हैं। अगर आपको इसको रिमोटली किसी दूसरे नेटवर्क से यूज़ करना हो तो आप कैसे करेंगे? तो उसके लिए आपको आपकी मशीन का पब्लिक आईपी एड्रेस पता होना ज़रूरी है। तो वो कैसे करेंगे वो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया अभी उसका दे देता हूँ। तो आपको ये चेक करना है कि जो आपकी मशीन है उसका पब्लिक आईपी एड्रेस क्या है। पब्लिक पब्लिक आईपी एड्रेस के लिए आप curl ifconfig dot me command चलाएंगे तो यहाँ से आपको पब्लिक आईपी एड्रेस दिख जाएगा। मेरी मशीन का पब्लिक आईपी एड्रेस ये चेंज हो रहा है क्योंकि मेरे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के थ्रू जो मैं सर्विस ले रहा हूँ वो स्टैटिक आईपी पर नहीं है, वो डायनामिक आईपी का यूज़ करता है। तो ये जो अभी आईपी एड्रेस आपको देखने को मिल रहा है मेरी लोकल एरिया नेटवर्क की किसी भी मशीन का पब्लिक आईपी एड्रेस है, यानी कि मेरे सर्विस प्रोवाइडर का आईपी एड्रेस है और ये चेंज हो जाएगा, इसलिए मुझे इसको <laughs> हाइड करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये जो पब्लिक आईपी एड्रेस है ये लगातार चेंज हो रहा होता है। तो आपके केस में एक तो स्टैटिक आईपी एड्रेस हो, ये कोशिश करें। फिर आपको आपका जो राउटर है वहाँ आपको पोर्ट फॉरवर्डिंग करनी होगी अपनी इस मशीन पर, तो आपको वहाँ पोर्ट नंबर 9090 को फॉरवर्ड कर देना है। फिर होगा क्या, आप इस आईपी एड्रेस के साथ अगर कोलन लगा के 9090 डालेंगे तो आप कहीं से भी दुनिया में अपनी मशीन को एक्सेस कर लेंगे। तो उसके लिए दो कंडीशंस हैं, एक तो आपको अपने राउटर में पोर्ट फॉरवर्डिंग करनी होगी और वो जो पोर्ट 9090 यूज़ कर रहे हैं वो सर्विस प्रोवाइडर द्वारा ब्लॉक ना हो, तो वो चीज़ आपको फिर वहाँ ध्यान रखनी है। उसके बाद आप अपनी मशीन को दुनिया में चाहे कहीं से मैनेज और मॉनिटर कर सकते हैं, अलग से एसएसएच करने की आपको ज़रूरत नहीं, आप अपने मोबाइल से अपनी मशीन के साथ लगातार कनेक्टेड रह सकते हैं। तो ये देखिए कैसा एक्सक्लूसिव और ज़बरदस्त फीचर है RHEL 8 के अंदर, जहाँ से आप अपनी मशीन को कहीं से भी दुनिया में ईजिली मैनेज कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं और इशूज़ को इमीडिएटली फिक्स कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा लंबा सेशन मैं करूँगा नहीं, और जितनी डिटेल्ड जानकारी मैंने इस समराइज सेशन में देने की कोशिश की थी वो मैंने दे दी है। तो मुझे उम्मीद है कि ये ऐसा एक आ, मतलब टूल है जो आपके लिए काफ़ी नया होगा और आपको इससे आज बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो आप चाहें तो इस सेशन को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं और हमारे इन वीडियोस को एक्सेस करने के लिए फ़िलहाल आप बेसिक लेवल की मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। आने वाले टाइम में आपको एडवांस लेवल की मेंबरशिप ज्वाइन करनी होगी इन सारे सेशंस को देखने के लिए। तो अब मैं आ जाऊँगा वापस मेन स्क्रीन पर और आपके कमेंट्स लूँगा और उसके बाद अगले पाँच मिनट के बाद हम इस सेशन को ही वाइंड अप कर देंगे। सात ही लोग हैं लाइव फीड पर। तो Dinanath Pal ji good evening, Rohit Singh ji good evening. दोस्तों आपका कोई अगर कमेंट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अगर नहीं है तो फिर हम आज के सेशन को बंद कर देते हैं। नेक्स्ट सेशन जो होगा वो मैं डिलीवर करूँगा KVM या फिर जो हमारा कंपोज़र है लोरेक्स कंपोज़र, उस पर। हरीश पालेकर कह रहे हैं sir I am late today, sorry. कोई प्रॉब्लम नहीं है हरीश भाई, I am also late today. तो आज का सेशन जानबूझकर ही थोड़ा लेट स्टार्ट किया था क्योंकि यहाँ वेदर ख़राब था और उसकी वजह से यहाँ इंटरनेट में इश्यूज चल रहे थे। बाकी मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप प्लीज़ सेशंस को टाइम से ज्वाइन किया करें और इन वीडियोज़ को शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि ये एक ऐसा कंटेंट है जो इतने इफ़ेक्टिव और नॉमिनल प्राइस चार्जेस पर आपको कोई डिलीवर नहीं करके देगा। और मैं यहाँ सारी चीज़ें कवर करूँगा, बिलीव मी, जितने भी RHEL 8 के फीचर्स हैं वो सारे के सारे कवर करूँगा। और आने वाले टाइम में आपको और भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, जैसे कि हम जो एग्ज़ाम पेपर हैं RHCSA का उनका लाइव सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करेंगे और और भी बहुत सारी चीज़ें मैं आपके लिए यहाँ डिलीवर करने वाला हूँ। सारे के सारे सर्वर्स आपको कॉन्फ़िगर करके दिखाऊंगा, वो भी लाइव फीड में, Ansible मैं यहाँ आपके लिए लेकर आऊँगा। तो आपको बस करना ये है कि आपको सेशन को टाइम से ज्वाइन करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। तो आज के सेशन में इतना ही। अब मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट सेशन में। और आपको मालूम ही है ये जो सेशंस हैं ये हम आपके लिए लेकर आते हैं मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को। तो अगला सेशन जब मैं फ्राइडे को आपको ले लेकर आऊँगा तो मैं उम्मीद करूँगा कि आप सब लोग उसको टाइम से ज्वाइन करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नौ बजे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, good night and take care.